नमस्कार विद्यार्थियों, मैं रविंद्र कुमार दुबे, केंद्रीय विद्यालय क्रमांक एक भुवनेश्वर से आपके समक्ष प्रस्तुत हूँ एक नए अध्याय के साथ। अध्याय का नाम है EVEREST MERI SIKHAR YATRA। विद्यार्थियों, आज से लगभग 50 वर्ष पूर्व जैसे आज नारी की स्थिति है वैसी स्थिति नहीं थी। समाज में उन्हें कमज़ोर माना जाता था और ऐसे वातावरण में एक ऐसी महिला जिन्होंने अपनी ताकत का, अपनी हिम्मत का परिचय देते हुए एवरेस्ट जैसे शिखर पर चढ़कर उसने साबित कर दिया कि वह पुरुषों से किसी भी मामले में कम नहीं है। और ऐसी उस महिला का नाम है बचेंद्री पाल। उन्हीं के द्वारा लिखित यह अध्याय है जिसका आज हम अध्ययन करने जा रहे हैं। विद्यार्थियों, हिमालय जो है वह अपनी खूबसूरती से लोगों को आकर्षित करता है और यह हिमालय की जो श्रेणियां हैं वह भारत और नेपाल के सीमा पर विस्तृत रूप से फैली हुई है। हमारे देश भारत में हिमालय की जो श्रेणियां आई हैं उनमें सबसे ऊंची चोटी है कंचनजंघा, जिसकी ऊंचाई है 8586 मीटर। जो एवरेस्ट है वह अंग्रेज सर्वेयर जॉर्ज एवरेस्ट के नाम पर आधारित है। यह नेपालियों में इसे सागर माथा के नाम से जाना जाता है और एवरेस्ट है यह विश्व की सबसे ऊंची चोटी है जिसकी ऊंचाई है 8848 मीटर। आइए बचेंद्री के जीवन से परिचित हो जाएं। बचेंद्री पाल का जन्म 24 मई उन्नीस सौ चौवन को हुआ था। इनका जन्म स्थान उत्तरांचल जिला चमोली के बम्पा नामक गांव इनका जन्म स्थान रहा। इनकी शिक्षा है वह बहुत मुश्किल से पूर्ण हुई। आर्थिक कठिनाइयों का सामना करते हुए बचेंद्री पाल ने एम ए संस्कृत और फिर बी एड तक की शिक्षा प्राप्त की। बचेंद्री पाल को विभिन्न पुरस्कारों से सम्मानित किया जा चुका है, जिसमें है पद्मश्री, अर्जुन पुरस्कार, पद्म भूषण आदि। इनके पारिवारिक विवरण से भी हम परिचित हो जाएं। बचेंद्री की माता का नाम था हंसा देई नेगी, पिता थे किशन सिंह पाल। बचेंद्री के दो भाई थे। बड़े भाई वो लिंग भेद से ग्रसित थे। लिंग भेद का अर्थ होता है जिसमें लड़कियों को कमज़ोर माना जाता है और लड़कों को श्रेष्ठ माना जाता है। तो बड़े भाई इसी मानसिकता से ग्रसित थे।
परिवार जो इनका था, उनके द्वारा साल के कुछ महीने एक ऊंचाई वाले गाँव में बिताते थे और कुछ महीने तराई में बसे एक गाँव में। जब ठंड पड़ती थी तो तराई वाले गाँव में आ जाते थे और तराई वाले गाँव से स्कूल आने के लिए पाँच छः मील पहाड़ की चढ़ाई चढ़नी और उतरनी पड़ती थी। इस विवरण से यह पता चलता है कि बचेंद्री है वो बचपन से ही पहाड़ी क्षेत्र में स्कूल आने जाने के कारण उसे पहाड़ में चढ़ने का अभ्यास था। जो अध्याय हम पढ़ रहे हैं, यह एक यात्रा विवरण है। एवरेस्ट विजय की रोमांचक पर्वतारोहण यात्रा का विवरण बचेंद्री द्वारा कलमबद्ध किया गया है और उसी विवरण का अंश आपके पाठ्यक्रम में है। विवरण जब पढ़ेंगे आप तो उस समय आपको रोमांचक अनुभूति होगी। रोमांचक का अर्थ होता है विद्यार्थियों जिसमें बहुत ज़्यादा उत्साह भी हो, साथ ही उसमें जोखिम भरे चीज़ें हों और मन में बिल्कुल एकदम मन है वो ऐसा लगे कि अब क्या होगा, अब क्या होगा, कुछ भी घटित हो सकता है। तो इस तरह से इसमें जो उत्सुकता होती है, जो एक जिज्ञासा की भावना होती है बहुत ज़्यादा, तो वो चीज़ें आपको इसमें महसूस होंगी जब आप इस अध्याय को आप पढ़ेंगे। बिल्कुल दिल दहलाने वाली घटनाएँ होंगी इसमें। तो उसमें पढ़ने से व्यक्ति क्या है, ऐसे विवरण को पढ़ने के समय वह जुड़ जाता है। तो आइए इस अध्याय के बारे में जानें कि ऐसी क्या रोमांचक घटनाएँ घटी। एवरेस्ट अभियान दल के लिए कुछ साहसी महिलाओं का चयन किया गया और उसमें बचेंद्री पाल का भी चयन हुआ और फिर एवरेस्ट अभियान दल 7 मार्च उन्नीस सौ चौरासी को दिल्ली से काठमांडू के लिए हवाई जहाज़ से रवाना हुआ। काठमांडू पहुंचने के बाद तैयारियां की गई। तैयारियां करते हुए फिर उन्होंने अपनी जो अभियान दल ने पर्वतारोहण की यात्रा आरंभ की और इन लोग पहुंचे शेरपा लैंड के महत्वपूर्ण नगरीय क्षेत्र नमचे बाजार में। ये जो नमचे बाजार है, यहाँ पर अधिकांश शेरपा नमचे बाजार और उसके आसपास के गांव से ही मिलते हैं। शेरपा जो होते हैं ये बड़े गठीले शरीर वाले होते हैं। पर्वत चढ़ने का इन्हें बहुत ज़्यादा अनुभव होता है, भारी भारी सामान ये उठाकर चल सकते हैं। और जो पर्वतारोही होते हैं, जो एवरेस्ट चढ़ने वाले होते हैं, सब सामान तो खुद नहीं उठा सकते, इसलिए उन्हें शेरपा लेना पड़ता है। कुली, शेरपा कुली होते हैं, वो भारी भारी सामानों को उठाकर वो पर्वतारोहियों के साथ जाते हैं। उनके पथ प्रदर्शक भी बनते हैं, गाइड भी बनते हैं वे, ठीक है। तो नमचे बाजार से शेरपा इत्यादि इन्होंने इकट्ठे किए और यही नमचे बाजार से ही बचेंद्री ने सर्वप्रथम एवरेस्ट को देखा। इसके पहले बचेंद्री ने एवरेस्ट को नहीं देखा था।
यहीं पर से बचेंद्री है, उसने बर्फीली हवाओं से बना एक बड़ा फूल सा दिखाई दिया एवरेस्ट की चोटी पर। वो ऐसा लग रहा था जैसे मानो कोई ध्वज झंडा लहरा रहा हो। बताया गया वहाँ के शिखर की ऊपरी सतह के के आसपास 150 किलोमीटर या अधिक गति से हवा चलने से ये फूल सा बनता है, जिसे प्लूम कहा जाता है। खराब मौसम में शिखर पर बर्फ़ के तूफ़ान से पर्वतारोहियों को सामना करना पड़ता है। ये बात लेखिका बचेंद्री है, वो जानकर उनके मन में डर भी पैदा हुआ कि जब मैं और मेरे साथ जो भी पर्वतारोही होंगे, जब हम एवरेस्ट के शिखर पर पहुंचेंगे तो हमें भी ऐसी बर्फीली हवाओं का सामना करना पड़ेगा। परंतु बचेंद्री है वो एवरेस्ट के प्रति विचित्र रूप से आकर्षित थी और उसने अपने आप को चुनौतियों का सामना करने के लिए तैयार कर लिया था। और वो सोचते हुए कि नहीं, जो भी चुनौतियाँ आएँगी, जो भी कठिनाइयाँ आएँगी, उसका हम सामना करेंगे, ये मन में भाव लेकर वह आगे बढ़ी। आगे एक छोटा सा स्थान पेरिच, वहाँ पर अभियान दल पहुँचा और वहाँ पर पहले के जो दल जा चुके थे एवरेस्ट के लिए, उसके कुछ शेरपा कुलियों के मृत्यु का समाचार जब मिला अभियान दल के सदस्यों को, तो उनके चेहरे पर अवसाद छा गया, निराशा छा गई। क्योंकि जब हम कोई कार्य करने के लिए निकल रहे हैं, कोई जोखिम भरा कार्य करने के लिए निकल रहे हैं और किसी पहले दल के किसी सदस्यों के मृत्यु की खबर आ जाए तो स्वाभाविक है निराश हो जाना। तो निराशा जो छा गई थी, तब दल के नेता थे जो बचेंद्री पाल और उनके जो अन्य साथी थे जो इस एवरेस्ट अभियान दल के सदस्य थे, तो उनके जो नेता थे कर्नल खुल्लर, कर्नल खुल्लर ने उन्हें स्पष्ट रूप से कहा अपने सदस्यों को सभी को, एवरेस्ट जैसे महान अभियान में खतरों को और कभी-कभी तो मृत्यु भी आदमी को सहज भाव से स्वीकार करनी चाहिए। इस तरह से कर्नल खुल्लर ने सदस्यों का मनोबल बढ़ाया। यात्रा इनके आगे बढ़ती रही और यात्रा फिर आगे चलते हुए ये पहुँचे बेस कैंप में और बेस कैंप से एवरेस्ट शिखर को बचेंद्री ने देखा। बचेंद्री ने पहली बार एवरेस्ट शिखर कहाँ से देखा था? थोड़ी देर पहले हमने पढ़ा है। बिल्कुल सही, सबसे पहले बचेंद्री ने एवरेस्ट शिखर नमचे बाजार से देखा। और जब वो बेस कैंप से जब एवरेस्ट को देख रही हैं तो अपना अनुभव बताती हैं बचेंद्री कि एवरेस्ट शिखर को मैंने पहले दो बार देखा था। एक बार नमचे बाजार में देखा रहा होगा और देखा था, और उसके बाद नमचे बाजार से बेस कैंप तक आते आने के बीच में कहीं उन्होंने देखा था। तो बचेंद्री कह रही हैं कि एवरेस्ट शिखर को मैंने पहली बार पहले दो बार देखा था, लेकिन एक दूरी से। बेस कैंप पहुंचने पर दूसरे दिन मैंने एवरेस्ट पर्वत तथा इसकी अन्य श्रेणियों को देखा। मैं भौचक्की होकर खड़ी रह गई और एवरेस्ट, लाहोत्से और नुस्ते की ऊंचाइयों से घिरी बर्फीली टेढ़ी मेढ़ी नदी को निहारती रही।
मतलब एवरेस्ट शिखर है, उसके अगल बगल भी अन्य शिखर भी हैं। उसमें से एक का नाम है ल्होत्से और दूसरे का नाम है नुत्से। और उस बर्फीली जो टेढ़ी मेढ़ी नदी को भी वह देख रही थी, जो उन्हीं ऊपर के शिखरों के नीचे भाग में बह रही थी, जो बेस कैंप से होते हुए आगे बढ़ रही थी। तो इस तरह से नज़दीक से देखने का अवसर बचेंद्री को मिला। और जो बेस कैंप होता है, विद्यार्थियों में आपको जानकारी दे दूँ कि बेस कैंप वह कैंप होता है जहाँ पर कि, जहाँ से फिर दुर्गम चढ़ाई आरंभ होती है। बेस कैंप में बहुत सारे तंबू बने हुए होते हैं, वहाँ पर अभियान दल के कुछ सदस्य रुके हुए होते हैं ताकि जो सदस्य पर्वतारोहण पर्वतारोहण करते हैं, यदि उन्हें कुछ जोखिम का सामना करना पड़ता है या कुछ आपात स्थिति आ जाती है, इमरजेंसी आ जाती है, किसी की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई, तो उनको फिर सीधे कहाँ लाया जाता है? बेस कैंप लाया जाता है। बेस कैंप में सुरक्षा दल भी होते हैं जो आपात स्थितियों में अपने साथियों की सहायता करने के लिए चले जाते हैं। क्योंकि अगर बहुत ज़्यादा तबीयत खराब होगी, बहुत जोखिम में कोई व्यक्ति वहाँ पड़ गया, तो फिर उसको बचने की संभावना नहीं रहेगी। इसलिए बेस कैंप से तुरंत सहायता पहुँच सकती है। तो बेस कैंप में कुछ दिन, साथ ही पर्वतारोही जो एवरेस्ट पर चढ़ने वाले होते हैं, वो कुछ दिनों तक बेस कैंप में समय बिताते हैं ताकि उनका शरीर है उस मौसम के अनुकूल ढल सके, क्योंकि एवरेस्ट है पूरा बर्फीला क्षेत्र है ना, तो इतने ज़्यादा ठंड को सामना करने के लिए कुछ दिन तक शरीर को अनुकूलित करना पड़ता है, उस वातावरण में शरीर को ढालने के लिए आवश्यकता पड़ती है, तो इसलिए बेस कैंप में कुछ दिन समय बिताना पड़ता है। तो इस बेस बेस कैंप में जब पर्वतारोही जो दल था, इनका एवरेस्ट अभियान दल था, वो रुका हुआ था और कुछ जानकारियाँ दी गई, जिसमें डॉक्टर मीनू मेहता ने भी जानकारी दी। उन्हें मीनू मेहता ने पर्वतारोहियों को बताया कि एल्यूमिनियम की सीढ़ियों से अस्थायी पुल कैसे बनाया जाता है, लट्ठों और रस्सियों का उपयोग कैसे करना है, बर्फ की आड़ी तिरछी दीवारों पर रस्सियों को कैसे बांधा जाता है, और साथ ही अग्रिम दल के जो अभियांत्रिकी कार्यों की विस्तृत जानकारी डॉक्टर मीनू मेहता ने सदस्यों को विस्तृत जानकारी दी। यहीं बेस कैंप में रहते हुए तेनजिंग नोर्गे भी यहाँ पर आए हुए थे और अपनी सबसे छोटी सुपुत्री के साथ और अभियान दल के सभी सदस्यों से, शेरपा से वो व्यक्तिगत तौर से मिल रहे थे। जब वे तेन, तेनजिंग नोर्गे, जिन्होंने उन्नीस सौ तिरपन में एवरेस्ट पर चढ़ाई की थी और भारत का नाम रोशन किया था, वे सबसे घुल मिलकर बात कर रहे थे।
जब तेंजिंग नोर्गे हैं बचेंद्री से मिले, तब बचेंद्री ने अपना परिचय देते हुए बताया कि वो नौसिखिया है। तब तेंजिंग ने उसका उत्साहवर्धन करते हुए कुछ प्रेरक बातें कही। तेंजिंग नोर्गे ने कहा, तुम एक पक्की पर्वतीय लड़की लगती हो, तुम्हें तो शिखर पर पहले प्रयास में पहुँच जाना चाहिए। इस तरह से उत्साहवर्धन किया तेंजिंग नोर्गे ने। यात्रा आगे बढ़ती है और बेस कैंप से फिर कैंप नंबर एक तक की यात्रा। तीसरा दिन था वो कैंप एक तक सामान ढोकर चढ़ाई अभ्यास के लिए निर्धारित किया गया था, जिसमें रीता गोम्बू और बचेंद्री है दोनों साथ साथ चढ़ाई करते हैं। वाकी टॉकी से हर कदम की जानकारी बेस कैंप तक देते रहते हैं अपने नेता कर्नल खुल्लर को। और इस प्रकार से अब दुर्गम चढ़ाई है, एवरेस्ट की दुर्गम चढ़ाई अब आरंभ हो, हो गई है। कैंप नंबर दो पार करते हुए फिर वो पहुँचते हैं कैंप नंबर तीन में। यह बात है पंद्रह सोलह मई उन्नीस सौ चौरासी को बुद्ध पूर्णिमा के दिन ल्होत्से की बर्फीली सीधी ढलान पर तंबू लगाया गया था। ये था कैंप तीन और इसमें बचेंद्री है वह रुकती है, रहती है। दल के अन्य दस और व्यक्ति भी थे तथा साथ में शेरपा कुलियों का भी समूह भी था। और इस कैंप नंबर तीन में अचानक एक घटना घटती है। आइए वो घटना क्या थी, हम बचेंद्री के द्वारा कलमबद्ध विवरण को हम पढ़ें। बचेंद्री कहती हैं कि मैं गहरी नींद में सोई हुई थी। रात में बारह बजकर तीस मिनट में लगभग मेरे सिर के पिछले हिस्से में एक सख्त चीज के टकराने से मेरी नींद अचानक खुल गई और साथ ही एक जोरदार धमाका भी हुआ। तभी मुझे महसूस हुआ कि एक ठंडी बहुत भारी कोई चीज मेरे शरीर पर से मुझे कुचलती हुई चल रही है। मुझे सांस लेने में भी कठिनाई हो रही थी। ये अनुभव बचेंद्री लिख रही हैं। अब हुआ क्या था जाने? हुआ यह था कि कैंप के ठीक ऊपर ल्होत्से ग्लेशियर से एक लंबा बर्फ का पिंड गिरने से विशाल हिमपुंज बन गया था और वह हिमपुंज जब बहुत ज़्यादा बन गया तो फिर वह तेजी से नीचे की ओर, वह ढलान में, ढलान की ओर से नीचे की ओर जाने लगा, बिल्कुल तेज एक्सप्रेस रेलगाड़ी की तेज गति से भीषण गर्जना करते हुए, और उसने पूरे कैंप को तहस नहस कर दिया। हर व्यक्ति को चोट लगी थी, किंतु आश्चर्य, किसी की भी मृत्यु नहीं हुई। बचेंद्री है उस बर्फ के ढेर के नीचे दब गई थी।
बड़ी तेज़ी से बर्फ़ को हटाते हुए बचेंद्री को बाहर निकाला गया, नहीं तो बचेंद्री की मृत्यु भी हो सकती थी। देखिए विद्यार्थियों, इससे आप समझ जाइए कि जो एवरेस्ट पर चढ़ाई करना आसान नहीं है। बचेंद्री ने तो एक प्रकार से मौत का सामना भी किया है। मौत बिल्कुल छू कर निकल गई, थोड़ी सी भी देरी होती तो बचेंद्री की मृत्यु निश्चित थी। फिर सब वापस कैंप नंबर दो पर आते हैं। सुबह तक सारे सुरक्षा दल आ जाते हैं इनकी सहायता करने के लिए और 16 मई को प्रातः आठ बजे तक प्राय सभी जितने भी लोग वहाँ पर घायल हुए थे वो सब के कैंप नंबर दो पहुँच जाते हैं। कर्नल खुल्लर है, प्रशंसा करते हैं अपने अभियान दल के सदस्यों की। वो कहते हैं कि यह इतनी ऊंचाई पर सुरक्षा कार्य का एक ज़बरदस्त साहसिक कार्य था। मतलब कैंप नंबर तीन बहुत ऊँचे पर, ऊंचाई पर स्थित है और वहाँ पर सब इस तरह से एक दूसरे की सहायता करते हुए एक दूसरे की रक्षा करने का कार्य जो किया गया था, बहुत अच्छा कार्य था, जिसकी कर्नल खुल्लर ने प्रशंसा की। नौ पुरुष सदस्यों को चोटें आई या उनकी हड्डियाँ टूटी और इस कारण से उन्हें कहाँ है, बेस कैंप भेज दिया गया। मैंने आपको पहले बताया था, बेस कैंप ऐसा था कि जब आपात स्थिति में जहाँ पर सदस्यों को लाया जा सके या वहाँ से सुरक्षा दल को सहयोग के लिए भेजा जा सके। तो जो नौ पुरुष सदस्य थे वो चोट के कारण या उनकी हड्डियाँ टूट गई थी, इस कारण से बेस कैंप में भेज दिया गया। कर्नल खुल्लर ने बचेंद्री से प्रश्न किया, क्योंकि मौत का सामना किया था, बिल्कुल मौत से, बिल्कुल छू कर मौत छू कर निकल गई थी। तो कर्नल खुल्लर बचेंद्री से पूछ रहे हैं, क्या तुम भयभीत थी? बचेंद्री ने स्पष्ट उत्तर दिया, जी हाँ। कर्नल खुल्लर ने अगला प्रश्न किया, क्या तुम वापस जाना चाहोगे? बचेंद्री ने कहा, नहीं। इस तरह से पता चलता है कि बचेंद्री है वह मौत से भी लड़कर भी आगे बढ़ने के लिए वह उत्सुक थी, वह दृढ़ प्रतिज्ञ थी कि एवरेस्ट पर मुझे विजय प्राप्त करनी है, एवरेस्ट की चढ़ाई मुझे चढ़नी है। ये उसकी दृढ़ मानसिकता, दृढ़ संकल्प की भावना का यह प्रतीक है कि उसने स्पष्ट रूप से कहा, मैं वापस नहीं जाऊँगी। आइए, जितना अंश हमने पढ़ा है इसके कुछ प्रश्नों और उत्तर, प्रश्नों के और उत्तर के बारे में चर्चा कर लें। विद्यार्थियों बताइए कि डॉक्टर मीनू मेहता ने क्या जानकारियाँ दी? जबकि बेस कैंप में अभियान दल था तो डॉक्टर मीनू मेहता ने बहुत कुछ जानकारियाँ दी थी सदस्यों को। क्या-क्या जानकारियाँ दी थी? इसका उत्तर इस प्रकार से होगा।
कि डॉक्टर मीनू मेहता ने पर्वतारोहियों को निम्नांकित जानकारियाँ दी। पहला, एल्यूमिनियम की सीढ़ियों से अस्थायी पुल बनाना, ये जानकारी दी गई थी। दूसरा, लट्ठों और रस्सियों का उपयोग। तीसरी जानकारी थी कि बर्फ की आड़ी तिरछी दीवारों पर रस्सियों को बांधना। और चौथी जानकारी दी गई थी अग्रिम दल के अभियांत्रिकी कार्यों की विस्तृत जानकारी। तो ये चार जानकारियां डॉक्टर मीनू मेहता के द्वारा पर्वतारोहियों को दी गई थी जो एवरेस्ट चढ़ाई के लिए बढ़ रहे थे। अगला प्रश्न, तेनजिंग ने लेखिका की तारीफ में क्या कहा? आपको बताया गया था कि तेनजिंग नोर्गे थे, जब बेस कैंप में लोग थे तब वो आए हुए थे और लेखिका ने अपने आप को नौसिखिया कहा। तब तेनजिंग ने लेखिका की तारीफ में कुछ बात कही थी, प्रोत्साहित करते हुए, प्रेरित करते हुए कुछ कहा था। क्या कहा था? इसका उत्तर इस प्रकार से है। तेनजिंग ने लेखिका की तारीफ में कहा, तुम एक पक्की पर्वतीय लड़की लगती हो, तुम्हें तो शिखर पहले प्रयास में पहुंच जाना चाहिए। इस प्रकार से प्रोत्साहन भरे शब्द जब किसी के द्वारा हमें मिलते हैं तो हमारे अंदर एक नई ऊर्जा का संचार होता है। तो तेनजिंग ने लेखिका की तारीफ में ये बात कही थी। आशय स्पष्ट कीजिए। एवरेस्ट जैसे महान अभियान में खतरों को और कभी-कभी तो मृत्यु भी आदमी को सहज भाव से स्वीकार करनी चाहिए। आपको याद है ये कथन किसका था? कर्नल खुल्लर जी का कथन था ये। जब शेरपा कुलियों की मृत्यु का समाचार मिला था और अभियान दल के सदस्यों के चेहरे पर निराशा आ गई थी, तब कर्नल खुल्लर ने ये बात कही थी ना। इसका आशय क्या है? आशय स्पष्ट कीजिए। इसका आशय इस प्रकार से होगा, एवरेस्ट की सर्वोच्च चोटी पर चढ़ना एक महान अभियान है और ऐसे अभियान का हिस्सा बनना सौभाग्य की बात है। यह अभियान खतरों से भरा होता है, इसमें पग पग पर जान जाने का जोखिम होता है। मृत्यु के भय से घबराने पर हिम्मत टूट जाती है। अतः ऐसे अभियान की सफलता के लिए निर्भयता अनिवार्य है। निर्भयता मतलब बिना डर के। ये है इसका आशय स्पष्टीकरण। तो EVEREST MERI SIKHAR YATRA का पहला भाग हम यहीं पर समाप्त करते हैं। अगली कक्षा में इसके दूसरे भाग पर हम चर्चा करेंगे। धन्यवाद।